Good morning dear student and welcome back to my youtube channel let's discuss dear student today we are going to discuss class 9 subject science and workshop number 17 and this workshop for 13th of August 2021 So dear student आज हम पढ़ेंगे compound and mixture जो की बिहादी आसान है और इस compound और mixture से आपके एक्जाम में आने के काफी chances हो जाते हैं और इसमें से 2 से 3 नमबर के आपके एक्जाम में definitely पूछे जाएंगे ठीक है तो चलिए हमें start करते हैं आज का we have learned about the element but what are compound हमने element के बारे में पढ़ लिया है जिग्यान कह रहा है लेकिन अब जिग्यासा देदी से पूछ रहा है compound के बारे में बताईए ठीक है तो हमने element के बारे में तो पढ़ लिया compound क्या होता है compound are the those pure substance which are form when two or more element combine यानि compound जो है न वो pure substance होता जिसमें दो या दो से अधिक element combine होता है और किस प्रोसेस से बाइदा chemical process one another और फिक्स proportion में होता ठीक है जैसे कि salt हो गया glucose हो गया water हो गया water is formed by the chemical combination of hydrogen and oxygen तो देखिए तीर स्टुडेंट इसमें जो आप से पूछा किया है glucose glucose का क्या होता C6H12O6 ठीक है तो यह देखिए यह 6 is 2 12 is 2 6 अब इसको कट करेंगे तो यह 1 is 2 2 is 2 2 तो यह 1 हो जाएगा यह इस ratio में यह क्या क्या हुआ यह एक दूसरे से combine है फिक्स प्रोपोर्शन में ठीक है तो यह process जो है यह compound होता है राइट अब इसी में देखेंगे आप जो है ना डीर स्टुडेंट अभी जैसे H2O यह क्या है water है तो water है तो hydrogen का combination है अब प्लस में oxygen का combination है ठीक है अब next देखेंगे इसमें डीर स्टुडेंट जो chemical combination of hydrogen all the substance that are present around us are made up of the two or more element यानि जितने भी substance हम आसपास देख रहे हैं जिसमें आप देख पा रहे होंगे डीर स्टुडेंट जो कई आपके पास cell phone होगा ठीक है आपके पास जो ना कोई बरतन होगा ठीक है जैसे utensils होगा ठीक है आपके पास fridge होगा वो कई elements से मिलकर के बने होते हैं ठीक है बट इन दा नेचर most of the them are the found in the form of the compound and mixer लेकिन अधिकतर जो nature में है वो compound और mixer के फॉर्म में पाया जाता है अब डीर स्टुडेंट इसमें हम देखेंगे जो compound or mixer होता क्या है वाट डू इमीन अब इन इसे हमें अच्छे से समझने की जरूत है राइट तो चलिए हम इसे अच्छे से समझते हैं ठीक है compound or mixer होता क्या है क्या होता है तक डीज आर्डव फॉर्म बाइद प्रोसेस यानि compound हमेशा जो ने केमिकल प्रोसेस से बनता है जबकि mixture जो है न यह कोई chemical प्रोसेस से नहीं बनता है ठीक है यह एक formation से बनता है जो कि compound जो है देयार साइंटिफिकली प्योर होता है नेचर में जबकि mixture जो है न सेंटिफिकली इंप्योर होता है नेचर में राइट तो आई होब डियर स्ट्रेंट आपको यह समझ में आ रहा है अब देखिए इसके बाद हम इसमें देखेंगे डियर स्ट्रेंट देर कंपोजिशन रिमेंस फिक्स इन डेफिने प्रोसेस नहीं का जो compound का composition होता है फिक्स और गया से स्टेट और वह भी डिफिनिट और फिक्स टेंप्रेचर पर जोने क्या होता है compound चेंज हो जाता है ठीक है इट कंसिट्वेंट कैन बी सेपरेटिड ओनली वाइदा केमकल डियक्शन सा और इसका जो कंसिट्वेंट है वो सेपरेट किया जाएगा चेमकल प्रोको हैं ओने पिसकंशन युद्वेंट लिक्शन साथ मिलाते हैं तो तो किसी भी पोर्शन में तो कहलाता है, मिक्सर कहलाता है, ठीक है, मिक्सर कैन भी होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस और हेट्रोजीनियस हो सकता है, होमोजीनियस में आप सभी को पता है, जैसे कि आप सभी को पता है, क्या है, वाटर और पलस सुगर, वाटर और पलस सुगर क करनें तो यह क्या हो जाएगा होमोजीनियस है क्या सॉल्ट और प्लस वाटर तो यह हमारा हे ट्रोस हो तो होमोजीनिमिस का एक्जामपल यह है और यह हे ट्रोसेटिनियस का इक्साइब है जहोंकि एर में धिखले एस्ट में भालाuggypt हो गाप सब्सक्राइब करें तो यह सारे सब्सक्राइब करेंगे मिक्सर को तो यह किस प्रोसेस करेंगा तो फिसकल मेथड़ से कर सकते हैं ठीक है जैसे यह सारे होते हैं अब डियर स्टुडेंट आपको देखना जो इसमें बहुती आसान से को से जो कि फोर को सब्सक्राइब करके आंसर देखते हैं तो लेट सी इसके आंसर को देखते हैं कोश्चन नमबरर दीर श्टुडेंट हमारा फर्स्ट है एक्स्प्लेंट कमपॉंड और मिक्सर को एकस्प्लेंट करना है विद था विद घलप ओप एक्जामपल तो इस प्यूर्ट कंपॉंड को होता है जिसमें लोग का प्रोसेस यह जो ने ड्यवारश चुना में और व आथे कमपाउंट के लिए अपने देखेंगे शॉल्ट हो जाएगा गुलकोच वाटर हो जाएगा जिसको कहते हैं थीक है अब हम देखेंगे इसी में mixture dear student, mixtures are the substance composed of two or more form of matter यानि mixture वो substance होता है जिसको दो या दो से अधिक matter को मिलकर के बनता है जैसे such as the example include a mixture of salt, salt का mixtures and the water, mixture of the sugar and the water and different gases, air ठीक है, अब dear student इसमें हम question number second देखेंगे जो कि बेहदी आसान है और इसे आपको अच्छे से समझना है, ठीक है, differentiate between the compound and a mixture compound and mixture में अभी अभी हमने आपको सारे difference बताया है, जो कि बेहदी आसान सा है तो यह सभी आप compound and mixture का जोने difference एक एक करके dear student इसे आप note down कर सकते है ठीक है, तो compound and mixture का क्या करना है आपको, इस सारे difference को एक एक करके note down कर लेना है और इसे याद रखना है, ठीक है, क्योंकि आपके exam में यहां से questions बनते हैं ठीक है, differentiate between the compound and mixture और homogeneous और heterogeneous से भी बनते हैं तो इसे आपको अच्छे से लिख लेना है, तो आई हो कोई आपको issue नहीं आएगी, अब next देखते है, classify the following into the compound and mixes and also identify pure substance from the given list and write them separately, water, soil, sugar, salt, sugar solutions, air, milk, carbon dioxide, hydrochloric acid and brick ठीक है, तो चलिए dear student इसमें हम फस्ट देखते हैं, जैसे compound, compound क्या होता है, जैसे water है, sugar है, salt है, carbon dioxide है, hydrochloric acid है mixer में इसमें soil हो जाएगा, sugar हो जाएगा, solution हो जाएगा, air हो जाएगा, milk हो जाएगा और brick हो जाएगा जब कि pure substance में dear student, water, sugar, salt, carbon dioxide, hydrochloric acid हो जाएगा, तो I hope मेरे प्यारे student ये बहतर तरीके से आपको समझ में आया है ये लगता है, ये वीडियो आपके लिए helpful है तो इस वीडियो को आप like कर सकते हैं, हमारे चैनल पे नहें तो चैनल को subscribe कर सकते हैं और अपने दोस्तों तक इसे share कीजिए ताकि उन्हें इसका benefit मिले, ओके लिए तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वरक्सित में तब तक के लिए, bye bye, take care, have a great day